ऐसी खबरें सुनकर के बहुत ज़्यादा दुख होता है कि जिन देशों को हम अपने स्पेशल लोकोमोटिव Export करते हैं, इसके अलावा उन देशों के लिए स्पेशल टाइप की ट्रेन को मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिन ट्रेनों का इस्तेमाल खासतौर पर हम नहीं करते हैं, लेकिन उन देशों को इसकी ज़रूरत है, इसलिए हम उन्हें मैन्युफैक्चर करके Export करने का काम करते हैं। लेकिन यहाँ तक सारी चीज़ें ठीक रहती हैं, दुख तब होता है जब ऐसे देश भारत के ऊपर बैन लगाने की बात करते हैं। आपने यूट्यूब सहित कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह खबर सुनी होगी कि अफ्रीकन कंट्री Mozambique को भारत ने कई एडवांस लोकोमोटिव Export किए हैं, इसके अलावा कई प्रकार की ट्रेन हमने Export की हैं। वैसे तो भारत Mozambique के साथ में ठीक ठाक Trade करता है, लेकिन अब ये देश भारत के ऊपर बैन लगाने की बात कर रहा है। पूरा मामला क्या है जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, खबर यह है कि Mozambique के कई एक्सपोर्टर हैं जो भारत के अंदर tur dal Export करते हैं, वो अब इस दाल पर बैन लगाने की बात कर रहे हैं Mozambique सरकार से, और वो कह रहे हैं कि भारत ने जिस तरीके से Rice Export पर बैन लगाया है, इस तरीके से वो भी tur dal Export के ऊपर बैन लगाएं और इससे वहां पर प्राइस इंक्रीज होंगे और भारत को महंगी कीमतों पर tur dal खरीदनी पड़ेगी। तो ज्यादा प्रॉफिट या फिर कहें लालच के चक्कर में इस तरीके के फैसले लिए जा रहे हैं। और Mozambique के अंदर ये बात इसलिए की जा रही है क्योंकि भारत Mozambique का तीसरा सबसे बड़ा tur dal इंपोर्टर है। लास्ट ईयर हमने करीब 948 शिपमेंट के साथ में tur dal Import की है Mozambique से। वैसे तो भारत अपनी tur dal के इंपोर्ट्स को म्यांमार और कई पूर्वी अफ्रीकी देशों से करता है, लेकिन लेकिन Mozambique से हम कई लाख टन इस दाल को Import करते हैं। साल 2022 और 23 में भारत ने टोटल 8.9 लाख टन tur dal Import की है। लेकिन शॉकिंग चीज यहाँ पर यह है कि Mozambique के अंदर इस दाल का Production इसीलिए किया जाता है क्योंकि भारत जैसे कई देश इस दाल को वहां से खरीद लेते हैं। और रही बात भारत की चावल Export बैन की, तो भारत ने हर तरीके के Rice Export पर बैन नहीं लगाया है, कुछ स्पेशल टाइप के Rice Export पर ही बैन लगा है। और भारत ने Export पर बैन इसलिए लगाया है क्योंकि इस बार वेदर कंडीशन उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से हमारी खुद की कंजम्पशन फुलफिल हो पाना काफी ज्यादा मुश्किल हो सकता है, इसलिए इस Export को रोका गया है। लेकिन अब Mozambique ज्यादा पैसे कमाने के चक्कर में इस तरीके के डिसीजन लेने के बारे में सोच रहा है। फिलहाल Mozambique Government ने ऑफिशियली इसके बारे में कुछ नहीं बताया है, लेकिन वहां के जो एक्सपोर्टर्स हैं वो ऐसी डिमांड रख रहे हैं। अगर बात की जाए दोनों देशों के Trade की, तो Mozambique को इस फैसले से काफी बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि हम Mozambique को करीब 2.53 बिलियन यूएस डॉलर का Export करते हैं, वहीं Imports हमारा कुछ मिलियंस डॉलर का ही है। और यदि वो दाल Export पर बैन लगा भी देते हैं तो उनको कई चीजों का नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि भारत Mozambique को कई प्रकार के refined petroleum product, pharmaceuticals, machinery, cooking coal, cashew, raw agriculture product सहित कई चीजें Export करता है। अब देखते हैं ऑफिशियली इसके ऊपर दोनों सरकारों की तरफ से क्या डिसीजन आता है। फिलहाल Mozambique के इस फैसले पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।